Hello guys, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि किस तरह से हम किसी भी नंबर का जो cube है वो निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। ठीक है, तो cube निकालने के बहुत सारे तरीके हैं और आपने बहुत सारी ट्रिक्स पहले भी देखी होगी। एक वीडियो मैं इसके ऊपर पहले ही बना चुका हूँ कि किस तरह से हम किसी भी नंबर का cube निकाल सकते हैं। तो आज की जो ट्रिक है वो मेरी जो मल्टीप्लाई करने वाली ट्रिक है, ठीक है, और एक जो नई ट्रिक है उसका कॉम्बिनेशन है, मतलब ये दो ट्रिक का कॉम्बिनेशन है कि किस तरह से हम दो ट्रिक्स का यूज़ करके जो इसका cube है ग्यारह का उसको निकालेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आपको कोई भी नंबर दिया हुआ होगा, जैसे हमारे पास ग्यारह है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ग्यारह को आपने इस तरह से लिखना है। ठीक है, तो ग्यारह का cube मीन्स ग्यारह को हमने तीन बारी गुना करना है। ठीक है, तो हमने इसको इस तरह से लिख दिया। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे कि जो लास्ट के दो नंबर होंगे, ठीक है, जैसे ये इसको ऐसे मान लो कि फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, तो लास्ट के जो दो नंबर हो गए आपने उसका स्क्वायर करना है, मतलब उनको आपस में मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो इस वाली ट्रिक को यूज़ करने से पहले आपको ये है कि आपको स्क्वायर करना आना चाहिए। ठीक है, जितने ज़्यादा आपको स्क्वायर करना आएगा उतने जल्दी आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, तो जैसे ग्यारह का स्क्वायर होता है तो आपने सबसे पहले क्या करना है कि जो भी नंबर आपको दिया है आपने उसका पहले स्क्वायर कर लेना है। ठीक है, जैसे हमें ग्यारह दिया है तो हम क्या करेंगे, हमने ग्यारह का स्क्वायर निकाल लिया तो जो आ गया हमारे पास एक सौ इक्कीस। और किसी भी नंबर का स्क्वायर किस तरह करते हैं उसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। ठीक है, आप लोग वहाँ पे चेक कर सकते हो। ठीक है, तो हमने इस तरह से जो दो नंबर थे उनका हमने स्क्वायर निकाल लिया। ठीक है, अब इस टर्म को हम किस तरह लिख सकते हैं कि जो ग्यारह का cube था हमारा उसको हमने पहले इस तरह से ब्रेक किया और वहाँ पे हमने जो दो ग्यारह थे हमारे पास उसको हमने मल्टीप्लाई किया और हमारे पास एक सौ इक्कीस आ गया। ठीक है, अब हमें क्या चाहिए, ग्यारह का cube करना हमने, तो एक ग्यारह हमारे पास बचा हुआ था फर्स्ट वाला, और ठीक है, और दो का प्रोडक्ट मतलब जो दो का स्क्वायर था वो इस तरह से आ गया। ठीक है, अब इस वाले पार्ट को हम जो हमारी मल्टीप्लिकेशन वाली ट्रिक थी उसका यूज़ से सॉल्व करेंगे। ठीक है, कि किसी भी नंबर को हम ग्यारह से किस तरह मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इस टॉपिक के ऊपर मैं पहले ही एक वीडियो बना चुका हूँ, तो हम उसका यूज़ यहाँ पे करेंगे। तो उसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम जो यहाँ का लास्ट नंबर होता है और जो यहाँ का लास्ट नंबर होता है उनको आपस में मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो एक गुना एक कितना आएगा, एक। ठीक है, दोबारा देखते हैं, जो भी यहाँ पे नंबर होगा उससे आपने लास्ट वाले नंबर को मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, तो वो हो गया एक आ गया। उसके बाद आपने क्या करना, जो भी आपका रिमेनिंग पार्ट बचेगा, ठीक है, जैसे ये वाला तो सॉल्व हो गया ना, हमारे पास सिर्फ बारह बचा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, बारह को फिर से जो भी नंबर यहाँ पे लिखा हुआ होगा उससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक लिखा है ना, तो बारह को आपने एक से मल्टीप्लाई करना है इस तरह से, बारह गुना एक वो आ जाएगा बारह, ठीक है। उसके बाद उस बारह को आपने इस पूरी टर्म में ऐड करना है कि एक सौ इक्कीस में ऐड करना है, जो आपका मल्टीप्लाई करके आएगा, ठीक है। वो आपने यहाँ पे ऐड किया तो ये आपका बन गया एक सौ तैंतीस, ठीक है। और इस एक सौ तैंतीस को आपने यहाँ पे ले जाना है और आपका जो आंसर है वो आ गया तेरह सौ इकतीस, ठीक है। दोबारा से देख लेते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, जो हमारा ग्यारह का cube था हमने उसको इस तरह से ब्रेक किया, ठीक है। इस तरह से तोड़ के लिखा हमने उसको कि ग्यारह गुना ग्यारह गुना ग्यारह, मतलब ग्यारह का cube का मतलब है कि हमने ग्यारह को तीन बार ही मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। एक दो तीन, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, जो लास्ट के दो नंबर है उनको आपने मल्टीप्लाई करना है या आपने ग्यारह का स्क्वायर निकालना है। तो ग्यारह का स्क्वायर हमने निकाल लिया, एक सौ इक्कीस आ गया, ठीक है। ठीक है, तो हमने क्या किया, इन दो ग्यारह की जगह हमने एक सौ इक्कीस लिख दिया और हमारे पास इस तरह से ये एक फॉर्म आ गई, ठीक है। तो हमने क्या किया, ग्यारह गुना एक सौ इक्कीस ये टर्म बनी हमारे पास। तो इसमें हमने अपनी जो गुना करने वाली ट्रिक थी उसका हमने यूज़ किया, ठीक है। तो उसमें हमने क्या किया कि जो यहाँ का लास्ट नंबर है और यहाँ का लास्ट नंबर है उसको पहले मल्टीप्लाई किया, एक गुना एक हमारे पास आ गया लास्ट वाला नंबर। जब आप लास्ट वाले नंबर को लास्ट वाले नंबर से गुना करोगे तो ऑटोमेटिकली हमारे पास लास्ट वाला नंबर आएगा, ठीक है। उसके बाद अब हमारे पास मेन क्या रहता है कि आगे के नंबर भी निकालने हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास रिमेनिंग पार्ट बचा है यहाँ पे, क्योंकि इसको तो हमने यूज़ कर लिया, ठीक है, हमारे पास बचा बारह, बारह को हमने फिर से जो यहाँ पे नंबर लिखा है उससे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो बारह गुना एक हो गया बारह। जो भी आपके पास मल्टीप्लाई करके आएगा उसको आपने इस पूरी टर्म में ऐड करना है, वो कोई भी टर्म आपके पास हो सकती है, ठीक है। तो एक सौ इक्कीस में हमने बारह को ऐड किया तो हमारे पास आ गया एक सौ तैंतीस और इसको हमने यहाँ पे लिख दिया तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। और अगर हम इसको मल्टीप्लाई करके देखें, जैसे ग्यारह गुना ग्यारह तो हो गया एक सौ इक्कीस, अब इसको एक बार और ग्यारह से करेंगे तो ये बन जाएगा तेरह सौ इकतीस। मल्टीप्लाई करके भी वही आएगा और इस वाली ट्रिक से भी वही आएगा, ठीक है। तो जो भी मेथड आपको सही लगता है आपको उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को अपने करना चाहिए।
ठीक है, जिनको मल्टीप्लाई करके ठीक लगता है इस तरह से तो वो इस तरह से भी कर सकते हैं, और जिनको ये वाली ट्रिक अच्छे से आती है वो इसका यूज़ भी कर सकते हैं। क्योंकि मेन तो ये है कि आपको सबसे पहले स्क्वायर निकालना आना चाहिए इस वाले क्वेश्चन में। cube देख के हमें मतलब थोड़ा ऐसे होता है कि अब इतनी बड़ी टर्म का हम cube किस तरह निकालेंगे, बट अगर आपको सही तरीका पता हो कि आपने किस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो आप जल्दी से जल्दी भी कर सकते हो। क्योंकि जिन स्टूडेंट को स्क्वायर निकालना आता है वो तो फटाफट से इस वाले फॉर्म में बना देंगे इसको, ठीक है, और एक मिनट से पहले ही उसको सॉल्व कर सकते हैं। और जिन लोगों को प्रैक्टिस करते रहेंगे वो जल्दी से जल्दी भी कर सकते हैं, ठीक है। तो एक एग्जांपल करते हैं और देखते हैं कि हम कितनी जल्दी इसको कर सकते हैं। अब हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, अब हम ट्राई करेंगे कि हम कितना जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए हमने बारह का cube निकालना है, ठीक है। तो मैं इसको ब्रेक करके नहीं नहीं लिखूंगा क्योंकि मुझे बारह का जो स्क्वायर है वो पता है। तो मैं इस तरह से करूँगा, बारह गुना एक सौ चौवालीस, ठीक है। फिर इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगा, यह मेरा आठ आ जाएगा, ठीक है। फिर जो रिमेनिंग पार्ट है उसको मैं दो से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये बन जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। और एक सौ चौवालीस में मैं अट्ठाईस को ऐड कर दूंगा तो ये मेरा एक सौ बहत्तर बन जाएगा, और इस एक सौ बहत्तर को मैं यहाँ पे लिख दूंगा तो मेरा ये आंसर आ गया। तो आपने देखा कि मैंने कितनी जल्दी से इस वाले क्वेश्चन को कर लिया क्योंकि मुझे स्क्वायर निकालना आता था, ठीक है। तो जितना जल्दी आप लोग स्क्वायर निकालना सीखोगे उतना जल्दी आप इस वाले ट्रिक को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो हम लोग मल्टीप्लाई करके भी देख लेते हैं कि हमारे पास यही आंसर आता है कि नहीं। तो जैसे बारह का cube है तो हमने इसका स्क्वायर पहले निकाल लिया एक सौ चौवालीस, हम इसको बारह से फिर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आएगा आठ दो सात एक, सत्रह सौ अट्ठाईस। तो मल्टीप्लाई करके भी हमारे पास वही आंसर आया जो हमारे पास इस ट्रिक के यूज़ से आ गया। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। आई होप कि आपको ये वाली ट्रिक भी अच्छे से समझ आ गई होगी। आप लोगों ने इसको थोड़ा आराम से देखना है और आपको अच्छे से समझ आ जाएगी, और जितना हो सके उतनी प्रैक्टिस करनी है आपने।